हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे NCERT EVS class 3rd का chapter 3, water O water. I will wash my face with water, said mama to his नानी। तो जो मम्मा है, इसमें जो बच्चा है वो बता रहा है कि उसकी मम्मी जो है वो नानी से कहती है कि मैं अपना जो फेस है वो धोऊँगी पानी से। I will quench, we will quench our thirst with water. We are all alive because of water. हम अपनी जो प्यास है वो बुझाते हैं पानी से और हम सब जिंदा हैं पानी की वजह से। Water has been with us for ages, its story can fill so many pages. और जो वाटर है, पानी हमारे पास बहुत सदियों से है और वो इतने ज़्यादा टाइम से है कि इसकी जो स्टोरी है वो बहुत सारे पेजेस भर सकती है। Somewhere it is dew, somewhere it is snow, steam is also water as you know. Water has form so many, that is what says my nanny. और जो वाटर है इसकी कई सारी फॉर्म्स होती हैं। ड्यू मतलब एक बूंद भी होती है, स्नो बर्फ़ की फॉर्म में भी होता है, भाप जो जब हम पानी उबालते हैं तो भाप निकलती है वो स्टीम होती है। इसकी कई सारी फॉर्म्स होती हैं और ये मेरी नानी कहती हैं। The river flow, the waterfall sings and the water swells in lakes and springs. ये जो पानी है ये नदी में भी रहता है, झरनों से भी गिरता है, लेक्स में भी रहता है और स्प्रिंग्स में भी रहता है। Life on earth it has brought, watered field and life they got. और जो पानी की वजह से ही अर्थ पर लाइफ है, जो पानी से भरे हुए खेत होते हैं उनकी वजह से ही हमें ज़िंदगी आती है। But when the water breaks in flood get misfortune it always works. फिर अगर जो है पानी जो है वो फ्लड की फॉर्म ले लेता है, बहुत ज़्यादा बारिश पड़ती है या किसी और वज-, वजह से बाढ़ आ जाती है, तो ये पानी ही एक मिसफॉर्चुनेट, एक थोड़ी बदकिस्मती वाली कंडीशन भी क्रिएट कर सकता है। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब हम इसके देखते हैं questions. Do you know any poem और song on water recited in the poem? मतलब ये तो आपके क्लास का है काम कि अगर आपको कोई पोएम वगैरह आती है जो वाटर से रिलेटेड है तो आप उसको अपनी क्लास में रिसाइट कर सकते हैं, गा सकते हैं। Which are the places mentioned in the poem where we find water? Poem में हमें कौन-कौन से प्लेसेस बताए गए हैं जिसमें पानी हमें मिलता है? तो हमें बताया गया है रिवर, वाटरफॉल्स, स्प्रिंग्स, यहाँ यहाँ हमें पानी मिलता है और लेक्स में भी। तो चार बताए हैं, river, waterfall, lakes and springs. Next question देखते हैं। हमें टिक करना है कि कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ के लिए हमें पानी चाहिए होता है। तो खेलने के लिए तो हमें पानी नहीं चाहिए होता है, तो इसमें नहीं आएगा। लिखने के लिए भी नहीं चाहिए होता है, भागने के लिए भी नहीं, गाने के लिए भी नहीं। Row a boat, row a boat के लिए हमें चाहिए होता है, तो इसमें हम जो है टिक कर देते हैं। रो अ बोट के लिए इसमें हम एक पेन ले लेते हैं, ब्रश लेते हैं और ये रो अ बोट के लिए हमें चाहिए होता है, पा-, चाय बनाने के लिए भी चाहिए होता है, आटा गूंथने के लिए भी चाहिए होता है, पेंट करने के लिए भी, वाटर पेंट्स के, और पानी को ग्रो करने के लिए भी हमें जो है वो पानी की ज़रूरत पड़ती है पेड़ को आगे बढ़ने के लिए।
तो इस चीज़ के लिए हमें पानी चाहिए होता है। अब name any four activities which you can do without water. कौन कौन सी हम बिना पानी के कर सकते हैं? खेल सकते हैं, लिख सकते हैं, गा सकते हैं और रन कर सकते हैं। ये सब हो गया। और you can not do without water, अच्छा तो ये इसमें से हमने मार्क करके यहाँ पे लिख देना है। और फिर यहाँ से हम लोग चूज़ करके कि arrange the following on the basis of the amount of water that is needed for each activity. Begin with the activity that needs most water. तो हमें इन वाली एक्टिविटीज़ में से बताना है कि सबसे ज़्यादा पानी किस में लगेगा और सबसे ज़्यादा कम किस में लगेगा। तो हमें स्टार्ट उससे करना है जिसमें सबसे ज़्यादा पानी लगता है। तो सबसे ज़्यादा पानी हमें किस में लगता है? इसमें लिखा हुआ है नहाने में, फिर उसके बाद पीने में, क्लीन द हाउस, तो घर को साफ़ करने में सबसे ज़्यादा पानी लगता है। फिर सेकंड नंबर पे नहीं नहीं to water the fields, water the fields में सबसे ज़्यादा पानी लगेगा, to water the fields. Second में to clean the house, third में टू बाथ, फिर उसके बाद फोर्थ में टू ड्रिंक और फिफ्थ में टू नीड द डो। तो हो गया यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.